पाठ बाईस, अनुच्छेद लेखन। अनुच्छेद लेखन एक ऐसी कला है जिसमें किसी विषय पर कम से कम शब्दों में अपने विचार व्यक्त किए जाते हैं। अनुच्छेद लिखते समय किसी प्रकार की भूमिका या उपसंहार की आवश्यकता नहीं होती। इसमें सीधे ही विषय का आरंभ कर दिया जाता है तथा संबंधित विषय के केवल मुख्य बिंदुओं की ही चर्चा की जाती है। अनुच्छेद में मुहावरों, लोकोक्तियों, सूक्तियों एवं सामासिक शब्दावली का प्रयोग करने से यह अधिक प्रभावशाली बन जाता है। एक अच्छा अनुच्छेद लिखते समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। अनुच्छेद के विषय पर अच्छी तरह से विचार करके मुख्य बिंदुओं को लिख लेना चाहिए। अनुच्छेद में छोटे-छोटे और प्रभावशाली वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। अनुच्छेद में सदैव सरल और व्यवहारिक भाषा का प्रयोग करना चाहिए। अनुच्छेद में उदाहरण, पक्ष विपक्ष तथा तर्क वितर्क से बचना चाहिए। अनुच्छेद लिखने के बाद एक बार अवश्य पढ़ना चाहिए। जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। यह संसार गुण अवगुण तथा भलाई बुराई से भरा पड़ा है। जिसके पास जैसी दृष्टि है उसे सब वैसा ही दिखाई देता है। एक उदाहरण प्रस्तुत है। एक मजदूर व्यक्ति पूरे दिन मेहनत करने के बाद सड़क के किनारे लगे एक पेड़ के नीचे सो गया। तभी एक चोर उधर से निकला। उसने मजदूर को निश्चिंत सोया हुआ देखकर कहा, यह तो कोई मेरा ही बंधु है जो कामयाब न होने पर थककर सो गया। कुछ देर बाद उधर से एक शराबी निकला। उसने कहा, उफ, इतनी पी गया है कि तन बदन का होश भी नहीं रहा। अंत में एक संन्यासी उधर से निकला और उस सोते हुए व्यक्ति को देखकर बोला, शायद कोई पहुँचा हुआ महात्मा है जो भयमुक्त होकर निष्प्रिय जीवन का आनंद ले रहा है। बताइए वह व्यक्ति कौन था? चोर, शराबी या महात्मा? वास्तव में यही है दृष्टि भेद। जिसकी दृष्टि जैसी थी उसे वह व्यक्ति उसी रूप में दिखाई दे रहा था। अतः यदि हमारी दृष्टि अच्छी है तो चोर भी हमें साधु के रूप में दिखाई देगा और यदि हमारी दृष्टि अच्छी नहीं है तो साधु भी हमें चोर दिखाई देगा। भारतीय कृषक। भारतीय कृषक का जीवन कठिनाइयों और संघर्षों की करुण कहानी है। वह प्रातःकाल उठकर हर बैलों को साथ लेकर वह प्रातःकाल उठकर हल बैलों को साथ लेकर अपने खेत में पहुँच जाता है। शरीर को कंपा देने वाली ठंड, तपा देने वाली लू, तूफानी व बर्फीली हवाएँ और मूसलाधार वर्षा भी उसके कदमों को रोक नहीं पाती हैं। सूर्य के दर्शन भी उसे खेत पर ही होते हैं। उसका खाना पीना, नहाना धोना, विश्राम आदि कार्य भी खेत में ही होते हैं। उषा की लाली से लेकर संध्या के बाद अंधेरे तक वह कठोर परिश्रम करता है। रात्रि के गहन अंधकार में जब सब लोग सुख की नींद सो रहे होते हैं, तब वह अपने खेतों की रखवाली करता है।
वह कभी हल चलाता है तो कभी बीज बोता है, कभी खेतों को सींचता है तो कभी फ़सल काटता है। यही है उसकी दिनचर्या। सूर्योदय का दृश्य। सूर्योदय के समय का वातावरण बहुत सुहावना प्रतीत होता है। इस समय बाल अरुण अपने रूप से प्राकृतिक सौंदर्य को द्विगुणित कर देता है। प्रातःकालीन किरणों के फूटने से संसार में हलचल उत्पन्न होने लगती है। पेड़ों पर पक्षियों का कलरव मन में आनंद का संचार करता है। ग्रामीण अचलों में पशुओं के झुंड चरवाहों के साथ मैदानों एवं जंगलों की ओर निकल पड़ते हैं। उनके गले की बजती घंटियाँ सुमधुर प्रतीत होती हैं। सुबह की लालिमा बाग बगीचों को भी सौंदर्य युक्त बना देती हैं। बागों में रंग बिरंगे फूलों पर मंडराती तितलियाँ, मोतियों की भांति चमकते ओस के कण और चारों ओर फैली हरियाली सबके मन को भाती है। अतः प्रातः भ्रमण पर निकलना आनंददायक प्रतीत होता है। समाचार पत्र। आधुनिक युग के संचार साधनों में सर्वप्रिय, सर्वसुलभ एवं सर्वाधिक सस्ता साधन है समाचार पत्र। समाचार पत्रों में छपने वाली खबर के माध्यम से हमें देश विदेश की समस्त सूचनाएँ विस्तृत रूप में शीघ्रता से प्राप्त होती हैं। इनमें प्रमुख नेताओं के भाषण, वैज्ञानिकों द्वारा किए गए आविष्कार, विभिन्न प्रकार के विज्ञापन, खेल समाचार तथा विज्ञान, राजनीति व मौसम संबंधी जानकारियाँ भी प्रमुखता के साथ प्रकाशित की जाती है। समाचार पत्रों को पढ़ने से जहाँ एक और ज्ञान में वृद्धि होती है, वहीं दूसरी ओर इनमें छपने वाले लेख, कहानियाँ, कार्टून एवं अन्य स्थायी स्तंभ हमारा भरपूर मनोरंजन करते हैं। ये जनता तथा सरकार का पारस्परिक संबंध बनाए रखने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन्हीं के द्वारा जनता को सरकार की नीतियों की जानकारी प्राप्त होती है और सरकार को जनता के कष्टों की। इस प्रकार समाचार पत्र आज के युग की एक बड़ी आवश्यकता तथा जनमत का एक सशक्त साधन है। परीक्षा की तैयारी। परीक्षा पर ही छात्र की उन्नति और अवनति निर्भर करती है। परीक्षा से पहले जब छात्रों को पाठ्यक्रम तथा परीक्षा की तिथि बताई जाती है, तब से ही परीक्षा की तैयारी आरंभ हो जाती है। विद्यार्थी परीक्षा से पूर्व एकाग्रचित्त होकर पढ़ाई में जुट जाते हैं, यहाँ तक कि वे अपना खाना पीना भी कम कर देते हैं। वे तप और त्याग का जीवन व्यतीत करने लगते हैं। विद्यार्थी देर रात तक जाग कर पढ़ाई करते हैं। नींद से पीछा छुड़ाने के लिए बार बार चाय कॉफ़ी का सेवन करते हैं। परीक्षा के दिन ज्यों-ज्यों नज़दीक आते रहते हैं त्यों-त्यों उनका खेलना कूदना, बाहर घूमना फिरना, टीवी देखना और शादी पार्टियों में जाना लगभग बंद सा हो जाता है। उनका पूरा ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित हो जाता है और उनका सिर्फ़ एक लक्ष्य रह जाता है, परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण होना।
बचत का महत्व बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। इस बात को हम सब जानते तो हैं, किंतु इस पर अमल नहीं करते। जो अमल करते हैं, संपत्ति उनके चरणों पर लौटने लगती है। वास्तविकता तो यह है कि एक बूंद का हम कुछ महत्व नहीं समझते। एक अणु का इतना महत्व है कि वह सारी दुनिया को बर्बाद और तबाह करके रख सकता है। जिस दिन हम इसका महत्व जान लेंगे तो उसी दिन समझ लो कि मंजिल मिल गई। हम अपने जीवन में छोटी छोटी बातों को कोई महत्व नहीं देते हैं, जबकि मनुष्य की प्रत्येक सफलता का रहस्य उन्हीं छोटी छोटी बातों में छिपा रहता है। वास्तविकता यही है। अपनी बुद्धि के फेर में पड़कर हम बड़ी बड़ी योजनाओं की ओर भागते हैं और हमेशा लंबे चौड़े ख्यालात में डूबे रहते हैं। नतीजा, हम कुछ नहीं कर पाते, जबकि छोटी छोटी बातों पर अमल करने वाला कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। पराधीन सपने हूँ सुख नहीं। दूसरों के अधीन होना ही पराधीनता है। पराधीनता एक ऐसा अभिशाप है जिससे व्यक्ति के विकास में बाधा आती है। व्यक्ति स्वतंत्र रूप से सोचने, समझने या निर्णय लेने लायक नहीं रह जाता, उसका मन हार जाता है। मन से हारा व्यक्ति जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में असफल हो जाता है, उसका मनोबल टूट जाता है। पराधीन व्यक्ति के मन में भय घर कर जाता है, उसमें हीनता की भावना पैदा हो जाती है, हर काम में उसकी रुचि समाप्त हो जाती है। ऐसा व्यक्ति कभी चैन से नहीं रह पाता, वह हमेशा दुखी रहता है। सुख उसके लिए सपना बन जाता है और सपने में भी उसे सुख नहीं मिलता। महाकवि तुलसीदास ने कहा भी है, पराधीन सपने हूँ सुख नहीं। डायरी की उपयोगिता। दैनिक जीवन की घटनाओं को स्थायी स्वरूप प्रदान करने के लिए डायरी एक सर्वोत्तम उपाय है। डायरी में प्रमुख या विशेष रूप से प्रभावित करने वाली घटना को ही लिखा जाता है। डायरी आत्माभिव्यक्ति का उत्तम साधन है। जो बात हम किसी से नहीं कह सकते, उसे हम डायरी में लिखकर अपने मन को शांत कर सकते हैं। वर्तमान में लिखी गई उत्कृष्ट डायरी भविष्य का साहित्य बन जाती है। यह मार्गदर्शक होती है जो भविष्य की राह दिखाती है। डायरी लेखन से न केवल आत्माभिव्यक्ति की क्षमता का विस्तार होता है, बल्कि व्यक्तित्व का भी विकास होता है। डायरी लेखन असाधारण कार्य है। यह प्रतिदिन के कार्यों में हमें नियमित रहना सिखाता है। विद्यार्थियों के लिए तो यह विशेष उपयोगी है। इससे छात्रों में चिंतन मनन और स्वयं को परखने की क्षमता विकसित होती है। यह चरित्र निर्माण में भी सहायक होती है। यही कारण है कि अधिकांश महापुरुष अपने जीवन में डायरी लिखते रहे हैं। Mahatma Gandhi, Pandit Nehru, Anne Frank, George Washington जैसे महापुरुषों के जीवन चरित्र का आधार उनकी डायरियाँ ही बनी, जिनसे उनके जीवन के अनेक तथ्य उजागर हुए। हमने सीखा, अनुच्छेद लेखन एक ऐसी कला है जिसमें किसी विषय पर कम से कम शब्दों में अपने विचार व्यक्त किए जाते हैं। अनुच्छेद के विषय पर अच्छी तरह से विचार करके मुख्य बिंदुओं को लिख लेना चाहिए। अनुच्छेद लिखते समय उदाहरण, पक्ष विपक्ष तथा तर्क वितर्क से।